आज में हेल्टगाड तेल जो अर्शिय में मिलता है उसी से आम टॉमाटर का चाठनी पनने जा रहा हूं बहुत ही स्वाजिश्ट होता है यह तेल यह तेल दाला अभी प्याज दाल रहा हूं इसमें शिप्तिवा हट नहीं रहता है यह दान का भूस से बनाया जाता है और इस तेल में आपको एंटी ओक्षिन पाया जाता है तिन एंटी ओक्षिन पाया जाता है टेकोट्री नॉच्ट ओरिजिनल्स और टेकोट्री ओक्षिनल्स यह इसा एक एंटी ओक्षिडेंट है कि हमारा शरीर का हर काम हर सरीर में हर काम में आता है अपका विर्चक गेश्टि के विमारी दूर करता है हट का विमारे के लिए अच्छा है हैा शुगार विमारे विल्डी यह अच्छा है कि यह एक एंटी ओक्षिडेंट धान से पाया जाता हे चामल के बूस्ते पाया जाता है पुराने समय में चामल पर मिलता था और आज तखनीक आने के बाद ये चामल से अलग किया गया है तो इसलिए लोगों का बिमारी बड़ते गया है तो आज फिर उसी घुष से इस चामल को बनाए जाता है और कि इसी को हम यूज करते हैं तो हम बिमार से रहात मिलता हैं दोस्तों अर्शन का तेल आप कच्चा भी खा सकता है कच्चा अगर आप लेंगे तो एक चमुष स्वो और एक चमुष स्वापल लेने से आपका अधम का अधम सक्षी बढ़ेगा आपका डाइस्ट ऑडाइस्ट का पावर बढ़ेगा तो आप हमेसा ले सकता है यह अर्शन में आश्यम के कोई दुकानी मिलता है तो इसमें आप लोगों को इसका कीमत है एक लिटर का और कोई भी दुकान में अपलब है आपको कहीं से भी नूज़ सकते हैं तो जय जय शिल जय हिल जय भरत थैंक यू